नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो वीडियो में बात करेंगे हिमाचल में जो है आज तीसरा लॉकडाउन आज से शुरू होने वाला है, तो इसमें आप सभी को हिमाचल वासियों को क्या यहाँ से छूट दी जाने वाली है। और सबसे बड़ी बात है जो कर्फ्यू में ढील है वो अब पाँच घंटे दी जाने वाली है। तो इसीलिए जो दुकानें खुलने का नया समय है वो यहाँ से आप देखेंगे, मौसम विभाग का हाई अलर्ट और 300 से ज़्यादा जो रिपोर्ट आई है कोरोना सैंपल की वो भी आप यहाँ से देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं वीडियो को शुरू और वीडियो को लाइक अभी से कर दें और साथ में अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को नीचे दिए गए Subscribe बटन को क्लिक करके Subscribe कर दें ताकि जितनी भी बड़ी Breaking News या कोई भी हिमाचल से जुड़ा अपडेट आए वो सभी सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं एक एक करके सभी बड़ी खबरें। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आप आधी अधूरी जानकारी यहाँ से लेकर ना जाएं। तो देखिए हिमाचल किस जिले में कब खुलेंगी दुकानें, सरकारी कार्यालयों में पहुंचेगा तीस फीसदी स्टाफ। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ से आप देखेंगे अगर तो हिमाचल के हिमाचल में केंद्र की गाइडलाइन के अनुसार कुछ और रियायतों के साथ सोमवार से कोरोना वायरस को लेकर लॉकडाउन 3.0 शुरू होगा। इसमें लॉकडाउन और कर्फ्यू में छूट अब पाँच घंटे होगी। प्रदेश में सोमवार से पाँच घंटे की कर्फ्यू में छूट के बाद दवा की जो दुकानें हैं वो भी यहाँ से खुलेंगी। तो मुख्य सचिव अनिल खाची ने इसकी जो है जानकारी दी है। तो इसके बाद उन्होंने यहाँ से कुछ निर्देश जारी किए हैं। तो देखिए अब क्या होगा, यहाँ से ढाबे और हलवाई की दुकानें भी खोली जाएंगी, रेस्टोरेंट खुलेंगे, लेकिन यहाँ बैठकर खाने की अनुमति बिल्कुल भी नहीं होगी और साथ में लोग ऑर्डर लेकर जा सकेंगे। वहीं सैलून और स्पा आगामी आदेशों तक जो है बंद रहेंगे। तो आपको ये सब जानकारी जरूर पता होनी चाहिए कि कौन सी चीज़ खुल रही है और कौन सी चीज़ यहाँ से बंद रहेगी। और अगर बात करेंगे अंतर अंतर जिला और अंतर्राज्यीय पब्लिक परिवहन सेवा यहाँ से नहीं होगी, वो बंद रहेगी। प्रदेश के सभी सरकारी कार्यालय में जो है सोमवार से क्लास वन और क्लास दो के अधिकारी बैठेंगे, जबकि तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के जो तीस फीसदी ही कर्मचारी कार्यालय में आएंगे। तो सरकार के फैसले के बाद सूबे में शराब के ठेके भी खोले दिए जाएंगे। हालांकि जो ठेके खोलने का समय है वो डीसी ही तय करेंगे, अलग अलग जिले में अलग अलग डीसी जो है इसका समय तय करेंगे। तो आगे देखिए, उसके बाद सबसे बड़ी बात जो इस समय की है कि दुकानें खुलने का, बाजार खुलने का यहाँ से नया समय। तो शिमला में बात करेंगे तो शिमला में साढ़े नौ से लेकर ढाई बजे खुलेगा। आगे सिरमौर की बात करेंगे दो दस से तीन, बिलासपुर में नौ से दो, हमीरपुर में भी नौ से दो, ऊना में भी, चंबा में दस से तीन, सोलन में दस से तीन और उसके बाद आगे मंडी में देखेंगे तो मंडी में बाजार खुलेंगे नौ से दो और कांगड़ा में जो है आठ से बारह खुलेंगे और कर्फ्यू में ढील का समय सोमवार को तय होगा। और आगे देखिए यहाँ से जो है कुल्लू की बात करेंगे, कुल्लू में दस से तीन और लाहौल स्पीति में अभी तय नहीं हुआ है। तो ये है अभी की बिल्कुल लेटेस्ट लिस्ट।
कब कब जो बाज़ार खुलेगा। तो आगे यहाँ से देखिए, हिमाचल में एक और मरीज़ ठीक, ऊना जिला भी हुआ कोरोना मुक्त, अब एक एक्टिव केस। तो जी हाँ फ्रेंड्स, हिमाचल के लिए बड़ी राहत की खबर यहाँ से आ रही है कि हिमाचल में बीते दिन जो है एक और मरीज़ ठीक हो चुका है और हिमाचल का ऊना जिला भी जो है सबसे जो रेड जोन में था, हाई अलर्ट में जिला था, वो भी अब कोरोना मुक्त हो चुका है। हिमाचल में मात्र एक एक्टिव केस बचा है जो कि है यहाँ से सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी जल्द ठीक हो जाएगा और हिमाचल जो है कोरोना मुक्त राज्य की और जो है वो काफ़ी नज़दीक पहुँच चुका है। तो हिमाचल के लिए काफ़ी सुखद खबर है। तो अब एक और बात करेंगे तो हिमाचल में शनिवार को जो है साढ़े तीन सौ से ज़्यादा जो रिपोर्टें हैं उनकी रिपोर्ट सैंपल हैं वो बिल्कुल सही आए हैं, बहुत राहत की बात है। साढ़े तीन सौ से ज़्यादा रिपोर्ट जो है वो भी कोरोना नेगेटिव आई है। तो इस प्रकार से मात्र एक केस हिमाचल में बसा है जो वो भी ठीक हो जाएगा। तो वर्तमान में सिर्फ एक जो है वो आपको बताया सिरमौर में है, जो सोलन के काठा अस्पताल में भर्ती है। तो पाँच मई को इसकी पहली सैंपलिंग होगी और 24 घंटे के बाद दूसरा सैंपल जांचा जाएगा और दो रिपोर्ट आने के बाद अगर इसकी नेगेटिव आती है तो हिमाचल भी जो है कोरोना को मात दे देगा। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स अब जो है आगे आप न्यूज़ देखेंगे तो हिमाचल में जो स्कूल और कॉलेज है इस पर क्या फैसला आया है। तो हिमाचल के स्कूल और कॉलेजों में शिक्षकों को बुलाने को सोमवार को फैसला लिया जाएगा, यानी आज इस पर फैसला आएगा कि शिक्षक जो हैं कॉलेज और स्कूल के उन्हें क्या स्कूल में बुलाया जाएगा। और रविवार को उच्च शिक्षा निदेशालय ने पत्र जारी कर शिक्षकों को सोमवार को कार्यस्थलों पर नहीं आने के निर्देश दिए हैं। तो यहाँ पे फिलहाल तो उन्हें नहीं आने के निर्देश दिए, परंतु आज यहाँ पे फैसला होगा। पत्र में ये स्पष्ट किया है कि सरकार से सोमवार को इस मामले में चर्चा करने के बाद आगामी आदेश यहाँ से जारी किए जाएंगे। उच्च शिक्षा निदेशालय डॉक्टर अमरजीत कुमार शर्मा ने इसकी यहाँ से पुष्टि की है। तो खबर की बात करेंगे तो आज यहाँ से फैसला लिया गया है कि स्कूल और जो कॉलेज के टीचर हैं क्या उन्हें स्कूल में बुलाया जाएगा, तो इस पर आज यहाँ से फैसला होगा। और देखिए आगे बात करेंगे, उच्च और प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने सोमवार से सभी क्लास वन और क्लास टू की श्रेणी को अधिकारियों को नियमित तौर पर जो है दफ्तर आने के आदेश जारी कर दिए हैं। क्लास थ्री और फोर के जो श्रेणी के कर्मचारी हैं वो तीस फीसदी रोस्टर के तहत ड्यूटियां भी उनकी तय कर दी गई हैं। तो अब जो है देखिए व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सभी को दफ्तर आने और उनके जो है दिनों के बाबत सूची कर दिया जाएगा और शिक्षकों पर आज फैसला होगा क्या उन्हें स्कूल पर बुलाया जाएगा या नहीं। तो आगे देखिए, शहीद मेजर अनुज का पैतृक गांव गम में डूबा, दो साल पहले आए थे जो है गांव में। तो ये है अनुज जो आप देख रहे हैं, मेजर अनुज, यहाँ से इनकी तस्वीर है जो कि जम्मू कश्मीर के हंदवाड़ा में आतंकी मुठभेड़ में जो है शहीद हो गए हैं और उनका पैतृक गांव जो है वो देहरा पूरी तरह से गम में डूब गया है। तो इनके हंदवाड़ा में जो आतंकी मुठभेड़ हुई उसमें यहाँ से ये शहीद हो चुके हैं और पूरे देश और प्रदेश को इन पर गर्व है। तो मेजर अनुज जो है दो साल पहले एक शादी समारोह में अपने परिजनों के साथ देहरा आए थे। तो इनके पिता भी जो है ब्रिगेडियर हैं जो आर्मी भारतीय सेना से सेवानिवृत्त हो चुके हैं। वह हाई कोर्ट के वरिष्ठ एडवोकेट कपिल देव जो सूद की बड़ी बहन साधना सूद के पौत्र भी हैं। तो देखिए आगे देखिए, बस चलाने और टिकट काटने की जगह मास्क बनाने में जुटे कर्मचारी। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ से बात करेंगे हिमाचल में जो है बसें ना चलाने के आदेश जो है सरकार पहले ही जारी कर चुकी है। तो इसी बीच जो है आप देखेंगे कंडक्टर और ड्राइवर यहाँ से मास्क बनाने में जुटे हैं। तो जिन हाथों में स्टेयरिंग नजर आते थे, बस में टिकट मशीन लेकर परिचालक के कदम सवारियों में टिकट काटने के लिए बढ़ते थे, आज ये कदम टेलिंग मशीनों पर चल रहे हैं। हाथ स्टेयरिंग पर नहीं बल्कि मशीन के हत्थे घुमा रहे हैं। बात हो रही है एचआरटीसी के सेवानिवृत्त कर्मियों की। परिचालक और चालक यहाँ समेत अन्य सभी कर्मचारी जो हैं वो मास्क बनाने में जुटे हैं। तो करीब इन्होंने पंद्रह हज़ार से ज़्यादा मास्क बनाने का लक्ष्य रखा है। तो देखिए हिमाचल में मौसम की बात करेंगे तो हिमाचल में एक बार फिर से मौसम का मिजाज बिगड़ेगा। चार और पाँच मई को सूबे के सभी जिलों में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो सोमवार को चार जिले शिमला, कांगड़ा, सोलन और सिरमौर में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। इस दौरान बारिश और बर्फबारी की यहाँ से चेतावनी दी गई है। तो आगे देखिए ये मौसम हिमाचल में लगातार बिगड़ रहा है और डेली आपको मौसम का अपडेट भी यहाँ से दिया जाता है। तो प्रदेश में 9 मई के बाद मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान है। तो 9 मई के बाद मौसम यहाँ से साफ रहेगा और रविवार को शिमला में बादल छाए रहे और बीच बीच में धूप खिली रही और सबसे ज़्यादा न्यूनतम जो तापमान रहा वो रहा केलांग का। तो सरकार ने देखिए एक रुपये बढ़ाया यहाँ से बैट और पेट्रोल और डीजल होगा महंगा। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ से सरकार ने बैट बढ़ाने पर ये अनुमान लगाया है। ये यहाँ से इस फैसले के साथ सरकार को जो है सालाना 120 करोड़ का अतिरिक्त राजस्व आने का अनुमान है। तो आगे देखिए इस प्रकार से आपने आज की कुछ महत्वपूर्ण खबरें देखी। आई होप आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें।